नमस्कार दोस्तों, आपका ij tech में स्वागत है। क्या आपके Google drive से आपका फोटो डिलीट हो गया है और उस डिलीट हुए फोटो को आप रिकवर करना चाहते हैं? इस वीडियो में आपको फुल डिटेल बताया हूं कैसे आप Google drive से डिलीट हुए फोटो को रिकवर कर सकते हैं। अगर आप भी रिकवर करना चाहते हैं तो फिर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करना भूलिए, बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेलेक्ट करिए, जिससे कि मैं लेटेस्ट अपडेट वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अब चलता हूँ वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं Google drive पे क्लिक कर लेता हूँ। इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे जैसे ये फोटो है, मान लीजिए फोटो मैं डिलीट कर दे रहा हूँ, यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक कर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे रिमूव पे क्लिक करके ओके करके फोटो मैं डिलीट कर दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं फोटो डिलीट हो चुका है। और आप भी जानते हैं जो फोटो डिलीट हो जाता है वो रिसाइकिल बीम में रहता है। यहाँ पे रिसाइकिल बीम में जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बीम, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो आपका डिलीट हुआ रहेगा यहाँ पे रहेगा। अगर आपका यहाँ से मिस्टेक से डिलीट हो जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं दिखा है रिस्टोर कर सकते हैं, इसे 30 दिन के अंदर अंदर रिस्टोर कर सकते हैं। अगर आप इसे यहाँ से भी डिलीट हो जाता है, मान लीजिए डिलीट पर मैं क्लिक कर देता हूँ, यहाँ से भी डिलीट हो जाता है तो आपका परमानेंटली डिलीट हो गया है और आप इसको रिकवर कर सकते हैं। थोड़ा सा परेशानी होगा रिकवर में, लेकिन रिकवर कर सकते हैं। अगर आपको रिकवर करना है तो आपको यहाँ से बैक हो जाना होगा, आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना होगा। क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेने के बाद कुछ इस तरीके से पेज आएगा, आपको यहाँ पे टाइप कर लेना होगा Google drive supports. यहाँ पे टाइप करना होगा Google drive supports, टाइप कर देंगे, आपको यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सपोर्ट लिख दिया है, यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे दिखाई देगा Google drive हेल्प दिखाई देगा या फिर Google drive सपोर्ट दिखाई देगा, तो आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करते हुए सबसे नीचे चले आना है। आपको यहाँ पे दिखाई दे कंटेक्ट यक्स दिखाई दे रहा है, कंटेक्ट अस पे क्लिक कर लीजिए। कंटेक्ट अस पे क्लिक कर लेने के बाद आप Google drive से क्या हेल्प चाहते हैं उसके बारे में लिख लीजिए। जैसे मैं टाइप कर लेता हूँ I want to restore my photo. इतना टाइप कर लेने के बाद मैं यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है choose the best description of this issue, मतलब आप यहाँ पे चूज कर लीजिए। जैसे यहाँ पे लिखा है परमानेंटली डिलीटेड माई फाइल्स, यहाँ पे आप जो चूज करना हो चूज कर लीजिए। मैं अदर चूज कर लेता हूँ। कर लेने के बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। अगेन आपको यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे दो तरीके दिखाई दे रहा है, एक दिखाई दे रहा है चैट का प्रोसेस दिखाई दे रहा है और एक दिखाई दे रहा है ईमेल का। अगर आप यहाँ पे चैट द्वारा चूज करेंगे उससे भी आप रिकवर कर सकते हैं, आप ईमेल द्वारा करेंगे उससे भी रिकवर कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको ईमेल से बताऊंगा कि ईमेल से आप कैसे रिकवर कर सकते हैं फोटो को। यहाँ पर मैं ईमेल पे क्लिक कर देता हूँ। ईमेल पे क्लिक कर देने के बाद कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जा रहा है। यहाँ पे लिखा है फर्स्ट नेम, आपको यहाँ पे वही नेम टाइप करना है जो आपका जीमेल का नेम होता है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आईजे भाई लिखा है। और आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, वही जीमेल होना चाहिए जो आपके Google drive में हो। Google drive में जो जीमेल दिए हैं वही, जैसे मेरा यही वाला जो जीमेल है, इस जीमेल का फोटो डिलीट हुआ है, जीमेल में फोटो रखा था डिलीट हो गया है, और ये जीमेल जो है मैं Google drive में दिया हूँ। अब जैसे मैं इसके लिए यहाँ पे जो नेम है यहाँ पे नेम टाइप कर दे रहा हूँ। यहाँ पे जैसे लिखा है आईजे भाई लिखा है, आईजे भाई मैं टाइप कर दे रहा हूँ। टाइप कर देने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ड्राइव दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जीमेल दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं ड्राइव पे क्लिक कर लेता हूँ। ड्राइव पे क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे ये चीज़ हो गया। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक कर देने के बाद आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे देखिए लिखा है your email has been sent. आप जो ईमेल भेजे हैं गूगल टीम को, गूगल टीम को प्राप्त हो चुका है। यहाँ पे देखिए नीचे लिखा है thank you for contacting us, we will get in touch with you soon. Google team आपसे 48 घंटे के अंदर अंदर कांटेक्ट करेगा। आप जो ईमेल दिए हैं उसी जीमेल पे कांटेक्ट करके आपको बताएगा। इस तरीके से आप Google drive के डिलीट हुए फोटो वीडियो को रिकवर कर सकते हैं। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.